katha sahitya में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए हिंदी के वरिष्ठ कथाकार जयशंकर जी की लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है स्मारक। उन दिनों हमारा छोटा सा थिएटर ग्रुप था। गर्मियों में रिहर्सल कस्तूरबा लाइब्रेरी में होती थी। लाइब्रेरी के करीब ही पार्क और जिमखाना था। पार्क के चारों तरफ अशोक के पेड़। सर्दियों में काली पूजा के लिए मंडप जिम खाने के सामने डाला जाता। लाइब्रेरी, पार्क और जिम खाने को फेंस से घेरा गया था। फेंस के उस पार रेड क्रॉस की बरसों पुरानी लाल इमारत थी। वहीं उससे जुड़ा हुआ पीपल का पेड़। गर्मियों में पीपल के पत्तों का झरना शुरू हो जाता था। उन झरते हुए पत्तों के सहारे मैं अपनी जवानी के शुरुआत के दिनों में लौट रहा हूँ। जवानी के उस लैंडस्केप में जिसमें थिएटर ग्रुप, लाइब्रेरी के बूढ़े ग्रंथपाल, काली के गले के नरमुंड, जिम खाने में होने वाली कुश्तियाँ, बाबा का गांव, रूमा की बातें और माणिक दा के साथ बीती अस्पताली शामें हैं। रूमा से पहली बार लाइब्रेरी में ही मिला था। वे गर्मियों के दिन रहे होंगे। उस समय रिहर्सल लाइब्रेरी की टेरेस पर होती थी। एक दिन माणिक दा अपने साथ रूमा को ले आए थे, पगला घोड़ा की नायिका के लिए। वो उम्र में हमसे काफी बड़ी रही होगी। सांवला रंग, औसत कद, आंख पर चढ़ा चश्मा। वो अपनी माँ के साथ रहती थी। पिता जीवित नहीं थे। माँ सरकारी अस्पताल में नर्स थी। उस दिन के बाद से वो हर शाम रिहर्सल में आने लगी थी। जिस साल की यह बात है, उस साल गर्मियां देर से लौटी थीं। अखबारों में फसलों के नष्ट होने की संभावनाओं का जिक्र जरूर रहता था। माँ के जो पत्र आते उसमें बारिश के अभाव की एक पंक्ति जरूर रहती। माँ गांव में रहती थी बाबा के साथ। बाबा गांव में पढ़ाते थे। कॉलेज में जब छुट्टियां होती तो मैं कुछ दिनों के लिए गांव चला जाता। गांव काफी छोटा था। मिट्टी के सत्तर अस्सी मकान, बुनकरों के हथकरघे, बस का अड्डा, स्कूल की इमारत, आसपास फैले खेत, बंजर जमीन और पहाड़ियां। पहाड़ी पर मंदिर और समाधि थी। मैं अक्सर उस समाधि के आसपास सैर के लिए निकलता। पहाड़ी पर उतरती ग्रामीण शामों में मैं शहर की अपनी शामों के बारे में सोचता रहता। कभी-कभी मेरी चेतना की सतह पर रूमा के साथ बीते हुए समय की मार्मिक स्मृतियां तैरने लगती।
अप्रैल के दिन म्यूजियम के हॉल, दरगाह के गुंबद पर ऊँघती दोपहर। उस रोज तारघर से लौटते वक्त अचानक मेरी निगाह म्यूजियम के करीब खड़ी हुई रूमा पर पड़ी थी। मैं आज भी अप्रैल की उस दोपहर के डिटेल्स याद कर सकता हूँ। रूमा की आसमानी नीली साड़ी, म्यूजियम के गेट पर बैठा हुआ चौकीदार, रूमा के कंधे पर झूलता बैग, दरगाह के सामने ठहरा हुआ अनाथ सन्नाटा। उसने मुझको दूर से ही पहचान लिया था। मैं म्यूजियम के करीब पहुंचा ही था कि उसका प्रश्न बाहर आया था, इतनी धूप में कहाँ भटक रहे हो? तारघर गया था। और तुम? म्यूजियम में दोपहर बिताने आई हूँ। माँ की दिन की ड्यूटी है। घर में अकेली ऊब रही थी। सोचा इस दोपहरी में वह भी इस म्यूजियम को देखने के लिए। क्यों, क्या खराबी है इसमें? मैं तो बरसों से यहाँ आती रही हूँ। मुझे तो म्यूजियम के भीतर घूमना अच्छा लगता है। मैं तो आज तक अंदर नहीं गया। सुना है भीतर कुछ पुरानी टेपिस्ट्री हैं। मैं कभी उस कमरे में नहीं गई। यदि तुम खाली हो तो अंदर चलो, शायद तुम्हें अच्छा लगेगा। फिर रिहर्सल का क्या होगा? मैंने टालने के लिए बहाना ढूंढा था। वह तो सात बजे के बाद शुरू होगी, मुझे भी तो चलना है। उस रोज ना चाहते हुए भी मैं म्यूजियम के भीतर गया था। तेईस बरस की उम्र में पहली बार अपने शहर के उस संग्रहालय में जिसे देखने दूर दराज से यात्री आते थे। म्यूजियम के किसी किसी हॉल में समय का एकदम अजनबी चेहरा सामने खड़ा रहता था। बरसों पुराने समय का टूटा हुआ हिस्सा, अप्रैल की उस दोपहर से अलग थलग। मुगलों के सिक्कों, गुप्त काल की मूर्तियों, हड़प्पा के अवशेषों और प्राचीन लिपियों से बहता समय। जब कभी हॉल में मैं अकेला रहता, एक अजनबी सा डर मुझे घेर लेता। कांच के पीछे रेंगने की मुद्रा में रुके सांप जीवित हो जाते। बार बार किसी की आहट का एहसास होने लगता। एक जगह तो मैं सचमुच डर से कांप गया था। रोशनदान से एक कबूतर भीतर चला आया था। हॉल की अपरिचित खामोशी के बीचों बीच फड़फड़ाते उसके पंख, मरी हुई चीजों का पड़ोस, रोशनी में चमकती जंगली जानवरों की आंखें। मैंने रूमा को अपने इस डर के बारे में बताया था।
बहुत पहले मैं भी एक दिन डर गई थी। फिर भी तुम अकेली यहाँ आती हो। मैंने अपना डर बाहर फेंका था। ऐसा बहुत कम होता है कि मैं अकेली ही यहाँ मौजूद रहूँ। कई लोग यहाँ आते हैं। फिर अब तो एक आदत सी बन गई है। माँ ने उस रोज बहुत डांटा था। वो तो बहुत चिढ़ गई होगी। कहती थी कि करीब ही बाबा की मज़ार है, वहाँ जवान लड़की का इस तरह भटकना खतरनाक है। ठीक ही तो कहती थी, ऐसी जगहों में ही तो भूत प्रेत का डेरा रहता है। फिर तुमने देखा होगा कि गेट के करीब ही नीम का बरसों पुराना पेड़ है। अम्मी, क्या तुम विश्वास करते हो? पहले पहल मुझे भी लगा था कि हो सकता है कि कलाकारों की आत्मा उन मूर्तियों के आसपास भटकती होगी, लेकिन वह मेरा भ्रम ही था। हालांकि मैं अब भी गहरे विश्वास के साथ कुछ नहीं कह सकती, लेकिन म्यूजियम से बाहर आने तक वो इसी विषय पर बोलती रही थी। उसकी सोच में हमेशा एक अमूर्त तनाव छिपा रहता, जिसमें एक प्रकार का जादुई सम्मोहन था। हालांकि उसके सोच से लिपटा हुआ यह तनाव किसी प्रश्न को एक अंधेरे से निकालकर दूसरे अंधेरे क्षेत्र में फेंक देता था। उसी शाम की बात है। म्यूजियम से निकलकर हम रिजर्व बैंक के बस स्टॉप की तरफ बढ़ रहे थे। मैं देर तक खामोश चलता रहा। मेरे भीतर अम्मा की याद पकने लगी थी। हालांकि मैं तब ही गांव से लौटा था। बस स्टॉप के करीब आते ही उसने कहा था, लगता है तुम बोर हो गए। नहीं, बल्कि मुझे तुम्हारा साथ रहना अच्छा लगता है, मैंने कहा था। फिर तुम इस तरह खामोश क्यों हो? मैं जब गांव से लौट रहा था तब अम्मा बीमार थी। अभी म्यूजियम में मरी हुई तितलियों को देखकर उसकी याद आ गई। बचपन में मैं जब तितलियों को पकड़कर शीशी में रखता था तो वो डांटती थी। मैंने ऐसा ही कुछ कहा था। क्या माँ अक्सर बीमार रहती है? रूमा ने पूछा था। मैं माँ की मृत्यु के बारे में सोचता हूँ तो भीतर तक एक अजीब सा डर उतर आता है। मैंने बचपन से उसे बीमार ही देखा है। अम्मी, मैं बचपन में स्कूल से सीधे माँ के अस्पताल चली जाती थी। मैंने उस उम्र में अपने सामने कई लोगों को मरते देखा। मैं नर्स की केबिन से सब कुछ देखती रहती। आदमी की आखिरी सांस, डॉक्टरों की अंतिम कोशिश, सिरहाने के करीब खड़े मरीज के रिश्तेदार। तब मुझे मौत से उतना डर नहीं लगता था, लेकिन आज याद नहीं आ रहा है कि वो उस रोज़ और क्या क्या बोलती रही थी, लेकिन इतना ज़रूर याद है, उस शाम मौत और बचपन के अंतर संबंधों पर मैंने काफ़ी कुछ सुना था। वे एक संवेदनशील लड़की के संस्मरण थे, जिनमें एक खास तरह की पवित्रता और कुंवारापन छुपा हुआ था। जून के अंतिम दिनों में पगला घोड़ा खेला गया था। माणिकदा निराश हुए थे। उनकी निराशा उनकी आवाज़ और आंखों में तैरती रहती। दफ्तर के बाद का अपना काफ़ी समय वे उस नाटक में लगाते रहे थे। रूमा बीच बीच में अपने संवाद भूल जाती। मेरे चेहरे पर कहीं कहीं एक्सप्रेशंस बिल्कुल ही गायब रहे थे। मंचन के बाद के दिनों में हमारे संवाद के आसपास खामोशी की बर्फ जमी रही। हम शब्दों से ज़्यादा खामोशी बांटते रहते। अपनी गहरी निराशा के बावजूद माणिकदा आने वाले दिनों में इब्सन का कोई नाटक खेलना चाहते थे। आज सिर्फ इतना याद है कि नाटक के अंत में एक नन्ही लड़की आत्महत्या करती है। नन्ही लड़की के लिए उन्होंने अपनी ही लड़की को चुना था, जिसे मैंने कई बार उनके घर में रविंद्र संगीत सीखते देखा था। रूमा की बातें और उनसे जुड़ा समय उन दिनों से मैं कितनी दूर निकल चुका हूँ। कितने पराए लगते हैं वे दिन। अपनी एक ही जिंदगी में ना जाने कितनी अलग अलग जिंदगियां छुपी रहती हैं। क्या मैं उन दिनों में कभी भी लौट सकूंगा? अब याद आ रहा है शहर का टीबी अस्पताल, उसमें एडमिट हुए माणिकदा, वार्ड में रुके हुए सर्दियों के दिन। माणिकदा वहां क्रिसमस तक रहे थे। हम लोग अक्सर उनके पास चले जाते। कभी कभार हम लोग उनके साथ वार्ड के सामने के पार्क में बैठ जाते। वहीं वे अपने उन दिनों को दोहराते जो उन्होंने कलकत्ता में गुजारे थे। अस्पताल में आने के बाद वे लगातार नॉस्टैल्जिक होते गए थे। ऐसी ही किसी शाम में मैं, अश्विन और रूमा अस्पताल से लौट रहे थे। अक्टूबर के दिन, अस्पताल के लंबे गलियारे, फेंस पर टंगे हुए मरीजों के सफ़ेद कपड़े। तभी हमारी निगाह कूड़े कचरे के करीब बैठे हुए चार पांच भिखारियों पर रुकी थी। वे लोग कचरे के ढेर में पड़ी हुई रोटियां निकालकर खा रहे थे। थोड़ी दूर तक मेरी आंखों में एक भिखारी का चेहरा घूमता रहा था। उसकी उम्र बीस बाईस की रही होगी। थोड़ी देर बाद रूमा ने कहा था, अम्मी, तुमने म्यूजियम के सामने खड़ा स्मारक देखा है?
देखा ज़रूर है, लेकिन उसके बारे में कुछ पता नहीं है, मैंने कहा था। वह स्मारक चार पांच अंग्रेज मिशनरियों की स्मृति में खड़ा है। वे लोग अकालग्रस्त इलाकों में लोगों को सहायता करते हुए मरे थे। उस शाम वो लगातार गरीब लोगों की दयनीय जिंदगी के बारे में अपने अनुभव सुनाती रही थी। वह अक्टूबर की कोई सर्द शाम थी। उस शाम और आज की शाम के बीच बरसों का फासला है। मैं वॉर मेमोरियल के करीब की बेंच पर लेटे हुए इस फासले के बीच के दिनों के बारे में सोचने लगा हूँ। इस बीच कितनी ही चीज़ें नष्ट हो चुकी हैं। जो नष्ट होने से बच गईं, उन्हें किसी न किसी दिन नष्ट होना है। कितनी अजीब प्रक्रिया है कि एक दिन सभी नष्ट हो जाते हैं, चाहे वे आदमी के हाथों बसे हुए शहर हों, चाहे स्वयं आदमी। गर्मियों की इस शाम में ऐसी ही बातें मेरे आसपास भटक रही हैं। शाम वहां लौट रही है जहां वह बरसों से लौटती रही है। थोड़ी देर बाद मैं भी लौट जाऊंगा एक पराए शहर के होटल के कमरे में, जहां मैं पिछले दो दिनों से ठहरा हुआ हूं। शाम का धुंधला प्रकाश सड़क पर उतर रहा है। कहानी के अंत के साथ ही मुझे विदा दीजिए और katha sahitya के साथ हमेशा बने रहिएगा। धन्यवाद।